हेलो एवरीवन, मैं Pooja Chaudhary khushi makeovers से वेलकम टू माय चैनल. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ग्लोबल हाईलाइटिंग और ये हम करेंगे वर्जन हेयर में। आ, किस तरीके से करेंगे उसकी पूरी डिटेल मैंने इस वीडियो में आपको दिया है। तो चलिए किस तरीके से मिक्सिंग करेंगे, किस प्रोडक्ट के साथ में करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले लेंगे हम लोग ट्यूब, और ट्यूब है 7.3 नंबर का, और इसकी मिक्सिंग करनी है हम लोगों को वन बाई वन रेशे में। तो आप लोग ट्यूब को निकाल लेंगे बहुत इजीली, कम से कम आधा ट्यूब आप लोग देख सकते हैं मैंने जो है मिक्स कर लिया है, आधा ट्यूब कम से कम मैंने निकाल लिया है, आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद हम लोग इसको ढक के रख देंगे, क्योंकि अगर आप इसकी जरा सा देर इसको खुला छोड़ेंगे तो इसकी गैस निकल जाएगी। उसके बाद हम लोग यूज करेंगे डेवलपर, ठीक है, ये है 40 वॉल्यूम डेवलपर, और इसकी हम लोगों को बराबर बराबर रेशा मिलाना है, तो आप लोग अंदाजे से भी मिला सकते हैं। इस तरीके से देखिए, आप देख सकते हैं ये बिल्कुल बराबर बराबर रेशा है इस टाइम, जितना हमारा ट्यूब था उतना ही हमारा डेवलपर है। तो इस तरीके से हम लोग इसकी मिक्सिंग कर लेंगे। अब मैं आपको बताती हूँ कि ब्लोंडर पाउडर का क्या काम होता है। अगर आपका वर्जन हेयर है तो आपके ट्यूब से भी बहुत आसानी से काम हो जाएगा, बिल्कुल भी आप लोगों को दिक्कत नहीं आने वाली है। अगर आप इसको प्योर में भी एप्लीकेशन करेंगे तब भी वर्जन हेयर पर बहुत अच्छा कलर देगा ये, बट फिर भी हम लोग चांस नहीं लेते हैं। अगर हमें लगेगा कि कलर नहीं आ रहा है या कुछ भी, तो हम लोग इसके अंदर थोड़ा सा पाउडर मिक्स कर लेंगे, ठीक है। तो ये इस तरीके से हम लोग जो है वो डिब्बा खोलेंगे और इसमें एक चम्मच, देखिए एक चम्मच कम से कम डेवलपर इसमें मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा और डाल लेते हैं इस तरीके से। और अब इसकी हम मिक्सिंग करेंगे। अब बिल्कुल भी चांस नहीं है कि कलर ना आए, बिल्कुल आपका कलर बहुत अच्छा आएगा। मिक्सिंग कर रहे हैं बहुत अच्छे से, तो तीनों चीजें इसके अंदर हमें बहुत अच्छे से मिक्स करनी है ताकि कलर बहुत अच्छे से आए। सबसे मेन है मिक्सिंग। अगर आपने मिक्सिंग अच्छे से नहीं की तो आपका कलर बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा, तो इसलिए मिक्सिंग करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और बहुत ही अच्छे से जेंटली मिक्सिंग कीजिए। हमने इनके बालों के सेक्शन बना लिए हैं, तो दो सेक्शन हम लोगों ने एयर टू एयर पार्टिंग के लिए हैं और एक सेक्शन हम लोगों ने देखिए पीछे लिया है ये, और दूसरा सेक्शन नीचे लिया है, और एक हमने ये छोड़ दिया है जिससे हम स्टार्टिंग करेंगे। तो इस तरीके से आप लोगों को जो है वो बालों के सेक्शन बना लेने हैं। तो हमारे कलर की जो मिक्सिंग है वो बहुत अच्छे से हो गई है। तो चलिए एप्लीकेशन स्टार्ट करते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं इतने बाल ही हमने लिए हैं क्योंकि ये बहुत छोटी हैं, तो इनके ना नीचे का सेक्शन हम लोगों को एक नहीं छोड़ना है। मतलब आप चाहें तो देखिए इस तरीके से भी कर सकते हैं। ये इस तरीके से हम लोग जो है यहाँ पे सिर्फ एक लेंगे, सिर्फ और सिर्फ एक। हम लोगों को यहाँ पे ज्यादा डालने की जरूरत नहीं है, ओनली फॉर एक लगाएंगे हम और इस तरीके से इस पे लगा देंगे।
आज मैं आपके साथ बहुत ही डिटेल में Global हाईलाइटिंग शेयर करने वाली हूँ और किस तरीके से हम लोग करेंगे, क्या-क्या हम लोगों को प्रिकॉशन लेने चाहिए और किस तरीके से हमें वॉश करना है और किस तरीके से हमारा कलर जो है वो इवन आए, उसको हमें क्या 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 ध्यान देना है। तो आज मैं बहुत डिटेल में आप लोगों के साथ में ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से हम लोगों को रैप कर देना है और सिल्वर फॉइल में जब ये रैप हो जाता है तो ये हीट से अपने आप कलर जो है वो छोड़ने लगता है बाल और बहुत ईजिली हो जाता है। अब हम लोग कट डाउन जो है उस पर हमें बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। जितनी पतली हो सके उतनी पतली लेयर निकालिए। अगर आप बहुत ज़्यादा मोटी लेयर निकालेंगे तो आपके बालों में गोल्डन कलर ज़्यादा दिखाई देगा और जो आपका बाल है ब्लैक या ब्राउन, जो भी आपके बालों की कंडीशन है वो कम दिखाई देगा। तो इसलिए हम लोगों को, क्योंकि खुशी अभी बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, बहुत छोटी है, चौदह पंद्रह साल की है, तो उसके अकॉर्डिंग हम लोगों ने बहुत ज़्यादा हमें डार्क वाली हाईलाइटिंग नहीं करनी है, मतलब बहुत ज़्यादा गोल्डन की साइड लेकर नहीं जाना है। तो उसके लिए हम लोगों को काफ़ी सारे प्रिकॉशन लेने पड़ेंगे, किस तरीके से लेंगे पूरी वीडियो में आप बने रहिए। और अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए इस तरीके से हम लोगों को छोटे छोटे से सेक्शन निकालने हैं। खुशी की पहले भी हाईलाइटिंग हो चुकी थी, दो हाईलाइटिंग की थी मैंने उसकी कानों के पीछे वाली, तो वो बाल भी हैं, तो उसको ध्यान में रखते हुए भी हम लोगों को हाईलाइटिंग करनी हो रही है। तो देखिए इस तरीके से कोम की हेल्प से हम लोगों को कट डाउन करना है और इस तरीके से हम लोग जो है लेयर्स निकाल लेंगे पतली पतली, बहुत ही पतली पतली लेयर्स निकालिए। और अगर हमें लग रहा है कि कोई लेयर हमारी मोटी हो गई है तो हमें उस लेयर को पतला कर देना है इस तरीके से हाथ से। बहुत ईजी होता है करना। जिस टाइम पर हम लोग आ, करते हैं उस टाइम पर हम काफ़ी कुछ अपनी तरफ से उसमें चेंज कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ओनली फॉर जैसा वीडियो में दिखाया है वैसा ही हमें करना है। आप चाहें तो लेयर्स मोटी भी रख सकते हैं, आप चाहें तो लेयर्स पतली भी रख सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे। बट मैं अपनी बेटी के उसी तरीके से करा रही हूँ जैसा मुझे उसके बालों में टेक्सचर चाहिए। तो देखिए इस तरीके से हम लोग जो है बहुत अच्छे से एप्लीकेशन करेंगे, ब्रश को बहुत अच्छे से चलाएंगे ताकि सारे बालों पर इवनली जो है वो आ, कलर, ये जो मटेरियल है वो यूज़ हो और कलर बहुत अच्छा आए। तो इस तरीके से देखिए हम लोग रैप करते चले जाएंगे सिल्वर फॉइल में। छोटे छोटे सेक्शन निकालने के बाद, बहुत ज़्यादा मोटे सेक्शन हमें नहीं निकालने हैं, थोड़े पतले पतले सेक्शन ही निकालने हैं। इन सेक्शन को निकालना भी बहुत ईजी होता है और जब आप इस तरीके से काम करेंगे तो आपके काम में बहुत ज़्यादा फिनिशिंग आएगी और काफ़ी अच्छा लगेगा। और देखिए इस तरीके से कट डाउन करना तो बहुत ही ईजी होता है, कॉम की हेल्प से हमें इस तरीके से कट डाउन जो है वो करते चले जाना है। आज काफ़ी सारे बच्चे पार्लर पर ऐसे थे जो सीखने वाले भी हैं, तो आज उन लोगों की क्लासेस क्लास भी लगी है, आ, उनको मैं हाईलाइटिंग सिखा रही हूँ। तो उन लोगों की क्लास के साथ साथ मैंने सोचा कि चलिए आप लोगों को वीडियो भी दिखाते हैं ताकि आप लोगों को भी पता चले कि जब रियल वर्क हम लोग करते हैं किसी के ऊपर तो वो किस तरीके से होता है। तो मैं आज खुशी के बालों में कर रही थी, खुशी काफ़ी दिन से बोल रही है कलर कराने के लिए अपने बालों में, और बच्चे भी काफ़ी दिन से बोल रहे थे कि मैम आ, हम लोगों को इस तरीके इसकी पूरी डिटेल समझाइए। तो मैंने सोचा कि चलिए इसी बहाने उन लोगों की भी पूरी डिटेल मैं उन लोगों को बता दूँगी। तो देखिए इस तरीके से हम लोग जो हैं वो रैप करते चले जाएंगे, कट डाउन करते चले जाएंगे और रैप करते चले जाएंगे। पूरे बालों में हमें इसी तरीके से एयर टू एयर पार्टिंग का जो आगे का बाल है उसमें भी, पीछे जितना बाल है उसमें भी इतने ही पतले पतले सेक्शन निकालने हैं। आप इन सेक्शन को अपने हिसाब से मोटा और अपने हिसाब से पतला कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि जैसा मैंने किया वैसा ही आप करें, बट जितने पतले सेक्शन निकलते हैं ग्लोबल हाईलाइटिंग में उतना अच्छा रहता है और बहुत ईजिली जो है वो सबको अच्छा पसंद भी आता है और बहुत ईजिली हो भी जाता है, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होती है। तो देखिए इस तरीके से आज मैं आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। I hope कि आप लोगों को पसंद आ रही होगी। किस तरीके से हम लोग इसको वॉश वगैरह करेंगे वो भी मैं आज आपके साथ में इसी वीडियो में शेयर करूँगी। तो वीडियो थोड़ी सी लंबी है बट एंड तक देखिएगा, आप लोगों को बहुत काम आने वाली है। और आप लोग चाहें तो मेरे चैनल को प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया कीजिए और अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को शेयर किया कीजिए ताकि सब लोगों को इससे हेल्प मिले। क्योंकि मैं अपने पार्लर का ज़्यादातर आपको रियल वर्क ही दिखाती हूँ, कुछ भी ऐसा डेमो वगैरह करके नहीं दिखाती हूँ, रियल वर्क ही मैं ज़्यादा दिखाती हूँ। तो देखिए अब हम लोगों को क्या करना है, कलर एक सा है, इसके लिए हमें क्या करना है कि हमें आ, कलर मतलब ये करते करते हाईलाइटिंग करते करते भी हमें नीचे की हाईलाइटिंग खोल खोल कर देखनी है। क्योंकि देखिए जैसे खुशी का बाल मैंने आपको बताया वर्जन है, तो वर्जन हेयर पे क्या है बहुत जल्दी कलर आएगा। अब आप देख सकते हैं नीचे की लेयर जो सबसे पहले हमने की थी वो हमारी अभी ये एप्लीकेशन कंप्लीट भी नहीं हुई है पूरे बालों में, उससे पहले पहले ही हमें नीचे की एप्लीकेशन, नीचे का जो आ, पार्ट है उसको खोलना पड़ गया है। तो वो इसलिए करना पड़ गया है क्योंकि ये वर्जन हेयर है, इन पे कलर बहुत जल्दी आएगा और आप लोगों को भी इसी तरीके से करना है। अगर आप अपना कर रहे हैं या पार्लर में कर रहे हैं तो आपको नीचे की लेयर्स को बीच बीच में खोल खोल कर देखते रहना है। अगर किसी पर कलर नहीं आया तो उस पर दोबारा दोबारा ब्रश मारिए ताकि आपका बिल्कुल इवन कलर आए। कुछ लोग मुझसे फ़ोन करके भी और कमेंट करके भी पूछते हैं कि मैम जब हम लोग हाईलाइटिंग करते हैं तो हमारी हाईलाइटिंग सेम कलर की नहीं आती, कहीं पे ब्लैक रह जाता है, कहीं पे रेड हो जाता है बाल और कहीं पे ब्राउन मतलब ये गोल्डन कलर आता है। तो वो इसलिए होता है कि या तो आपके बालों में मेहंदी या कलर वगैरह लगा हुआ है, या इसलिए भी हो सकता है कि आपने बीच में चेक नहीं किया, आपने बीच में उसको बिल्कुल भी कॉम नहीं की, मतलब ब्रश नहीं मारा है उसके अंदर बिल्कुल भी। तो देखिए इस तरीके से ना हम लोग जो है वो बीच बीच में जब चेक करेंगे तो बिल्कुल भी आ, कलर जो है वो अनइवन नहीं आता है, बिल्कुल इवन आता है। तो हम लोगों ने चेक जहाँ तक किया वहाँ तक हम लोगों को लगा तो हम लोगों ने लेयर्स खोल दी और अभी हमने और जो चेक की थी वो अभी नहीं हुई थी तो हम लोगों ने एप्लीकेशन स्टार्ट कर दी है। देखिए इस तरीके से। तो अब सबसे ऊपर की साइड में हम लोग आ गए हैं एप्लीकेशन करते करते। इसी तरीके से हमें पूरे बालों में एप्लीकेशन करनी है। बहुत ईजी होता है इसको करना। और मैं अपने जो पार्लर के बच्चे हैं उन लोगों से भी देखिए एप्लीकेशन करा करा के देख रही हूँ, कट डाउन भी उन लोगों से मैं करा करा के देख रही हूँ ताकि उन लोगों को भी कट डाउन करना भी आए, एप्लीकेशन करनी भी आए, ब्रश चलाना भी आए। और हम लोग जो सिल्वर फॉइल है उसका थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, थोड़ी मोटी वाली सिल्वर फॉइल लीजिएगा। बहुत ज़्यादा पतली अगर सिल्वर फॉइल होती है ना तो बहुत ज़्यादा फटने का डर लगता है और मतलब इतनी जल्दी से ना बालों में कलर आएगा नहीं क्योंकि हीट चाहिए।
तो सिल्वर फॉइल जो है वो थोड़ी सी मोटी होगी तो बहुत अच्छा कलर आएगा। तो देखिए इस तरीके से ही हम लोगों ने पूरे बालों में जब इनके एप्लीकेशन कर दी, उसके बाद हम लोगों ने एक एक बाल को चेक करना स्टार्ट किया है, एक एक लेयर को हम लोग खोलना स्टार्ट किया है और उसके बाद उस पर ब्रश मारना स्टार्ट किया है ताकि कलर बिल्कुल इवन आए। ये सबसे ज़रूरी पार्ट है, इसका आपको ध्यान बहुत ज़्यादा रखना है। अगर आप ये चीज़ नहीं करेंगे तो आपका कलर इवन नहीं आएगा, बीच बीच में कहीं कम कहीं ज़्यादा आएगा, फिर आप लोगों को प्रॉब्लम होगी क्योंकि आप लोगों को आ, सारे बाल एक साथ खोलने होते हैं तो आपको काफ़ी दिक्कत आएगी क्योंकि आप फिर एक लेयर्स के लिए कैसे रुकेंगे। तो इसलिए हम लोगों को देखिए एप्लीकेशन के साथ साथ, जैसे कि अगर आगे एप्लीकेशन चल रही है तो आप पीछे के बालों को खोल खोल के देखते रहिए। टाइम लगता है हाईलाइटिंग में, आप सोच के चलिए खुशी के बाल जितने बड़े हैं उतने बालों में दो से ढाई घंटे लग गए थे हम लोगों को करने में। और देखिए आप देख सकते हैं अभी हम लोगों ने खोला तो हल्का हल्का कलर आना स्टार्ट हुआ है। ऊपर की साइड में कलर बहुत अच्छे से आ गया बट नीचे की साइड में नहीं आ रहा है अभी। तो हम लोग जब इस तरीके से ब्रश मार देंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा मटीरियल और लगा देंगे तो इनका जो काम है इसका फास्ट हो जाएगा और जल्दी से कलर उतरेगा और बहुत ईजीली इनके बालों में हाईलाइटिंग हो जाएगी। तो I hope कि आज की वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी लग रही होगी। अभी तक अगर आपने ये वीडियो देखी है तो अब तो आपको एंड तक ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि आगे मैं आप लोगों के साथ में बहुत कुछ शेयर करने वाली हूँ। फाइनल रिजल्ट मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ। और काफ़ी कमेंट मेरे पास ऐसे भी आते हैं कि मैम आ, हम लोगों को आपकी वीडियो देख देख कर काफ़ी कुछ हमने सीखा है, अच्छा लगता है, बहुत ईजी आप लैंग्वेज यूज़ करती हैं। बिल्कुल मैं आप लोगों के लिए ही ये वीडियो बना रही हूँ और मुझे आ, ये सब कुछ आप लोगों के साथ में शेयर करना अच्छा लगता है। देखिए हर कोई जो है वो पार्लर पर जाकर नहीं सीख पाता, अगर आपके पास पॉसिबल हो तो आप बिल्कुल पार्लर पर जाकर सीखिए, बट हर कोई नहीं सीख पाता है तो काफ़ी दिक्कत आती है। तो इस तरीके से की वीडियो मैं आप लोगों को देती हूँ कि आप लोग उनको ईजीली घर पर सीख सकते हैं कि किस तरीके से हाईलाइटिंग वगैरह की जाती है। और देखिए इस तरीके से अब हम लोगों ने सारे बालों को जिन जिन को खोल कर उन पर ब्रश मारा था, अब उन पर कलर देखिए आप कितना प्यारा आया है। अब हम इनको खोलते चले जाएंगे। अब हम लोगों को बीच बीच में चेक करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम लोगों ने बीच में ऑलरेडी चेक कर लिया था एक बार और उस पर ब्रश भी मार दिया था। तो अब बहुत ईजी है इसको ओपन करना। अब आप इसको ओपन करते चले जाइए और उसके बाद में आपको अपने बालों का हेयर वॉश वगैरह करना है। देखिए अब हमने पूरे बाल खोल लिए हैं, अब हम इनको हेयर वॉश करेंगे। हेयर वॉश में हमें शैम्पू कंडीशनर दोनों यूज़ करना है। मैंने यहाँ पर शैम्पू कराया है बहुत अच्छे से और उसके बाद में मैंने इनके हेयर मास्क लगवाया है, मैंने कंडीशनर नहीं कराया। अगर आपके पास कंडीशनर हो तो आप कंडीशनर कीजिए, अगर आपके पास हेयर मास्क हो तो आप हेयर मास्क कीजिए, लगाइए अपने बालों में। तो हम लोगों को शैम्पू और कंडीशनर दोनों करना है। क्या अब हम लोग हेयर सीरम यूज़ करेंगे। ये भी मैंने स्ट्रिक्स का हेयर सीरम लिया है, ये भी यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। गीले गीले बालों में आप लोगों को जो है वो सीरम यूज़ करना है बालों में।
बहुत अच्छे से मसाज करिए सीरम लगाने के बाद, ताकि आपके बालों में शाइन आए बहुत सुंदर सी और आपका बाल हल्का फुल्का जो डैमेज हुआ होगा वो भी अच्छे से ठीक हो जाए और आपका बाल बिल्कुल भी फिजी ना हो। इस तरीके से हमें बालों को जो है वो हंड्रेड परसेंट सुखा लेना है ड्रायर से। काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि मैम ड्रायर कहाँ से ख़रीदें, तो उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है ड्रायर का भी। तो आप लोग अगर अच्छे से अच्छा ड्रायर लेने के मूड में हैं तो बिल्कुल आप लोग परचेस कर सकते हैं, क्योंकि मैं लिंक जो है वो हर प्रोडक्ट का देकर रखती हूँ अपनी वीडियो में। आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक किया कीजिए बहुत अच्छे से, उसके अंदर काफ़ी अच्छे अच्छे प्रोडक्ट के लिंक होते हैं जो आपके बहुत काम आते हैं और काफ़ी अच्छा डिस्काउंट भी उनके ऊपर चल रहा होता है। तो देखिए ये फाइनल रिजल्ट आप देख सकते हैं कितना प्यारा आया है और बहुत ज़्यादा लाइट शेड हमें खुशी के बालों में नहीं चाहिए था, तो हम लोगों ने ऐसा शेड दिया है कि उसके बालों का ना एकदम से मेकओवर हो गया, बहुत सुंदर उसके बाल लग रहे थे और वो भी अपने बालों से बहुत ज़्यादा खुश थी। तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो please like, subscribe and share my channel. और जब भी चैनल को सब्सक्राइब करें तो प्लीज़ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिले और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो।
तो चलिए मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बताइएगा ज़रूर वीडियो कैसी लगी।